Hello Friends, Welcome Back आज हम Extrude और Extrude Cut कमांड से बाकी के सारे पार्ट्स बनाना सिखेंगे चलिए शुरू करते हैं New File ओपन कीजिए, Part Module में Front Plane एक Center Land ड्रो कर दीजिए Tools में जाईए Sketch Tools और Dynamic Mirror स्टार्ट कीजिए Select the reference line अब हम उमारा पार्ट बनाना शुरू करते हैं इसमें Dimensioning दे देते हैं इसमें जाएं Total Height हमारी 56 अगी और उपर जो Height Length है वो 48 अब देख सकते हो यह Geometry fully defined geometry हो गई है Features में जाएके Extra जे रहेगा 34 अब इसमें हम ब्लाइड नहीं जाएंगे हम जाएंगे Midplane क्यों क्योंकि बाद में हमें काफी helpful हो रहेगा यह Geometry complete करने के लिए चलिए आगे बढ़ते हैं मैं आपको बाद में बताता हूं ओके यह हमारा इतना model तैयार हो गया है अब हमें दो features और add करने हैं जो यहां center में आते हैं तो हम वापी से लेंगे front plane अब आप देख सकते हो कि front plane यह object के center में आ रहा है क्यों क्योंकि अगर हम इसमें जाके edit feature करते हैं तो mid plane हमने select किया हुआ तो यह पूरी geometry center में आगी और यह जो आगे वह center से पकड़े गाई है ठीक है okay वापीस front plane में जाईए sketch normal to line लेजिए center line draw कीजिए अब हम इस sketch का mirror ले लेंगे सामनी की दरफ इसको select किजिए mirror about इसमे dimensioning दे देते है okay features में जाए और extra तो देखिए यह geometry यहां से पकड़ रहा है blind में इसमें भी हम जाएंगे दुबार amid plane तो देखिए यह वापिस geometry center में आगे यहां से हम thickness देंगे 18 और merge result tick mark करके रखेंगे तो यह हमारी geometry तियार होगे अब इसमें extra cut command यूज़ करके दूसरे feature set करेंगे plain select कीज़े sketch normal to और एक corner rectangle दीज़े center line draw कीज़े अब dimensioning दे देते है यह है 8 अब जबी भी हमारे साथ ऐसा हो कि geometry center line से symmetricity में हो तो हमें क्या करना है यह line से लेकिज़े और center line से लेकिज़े तो यहाँ पर symmetricity का symbol आएग उसको क्लिक कीज़े तो geometry अपने आप center line से symmetric बैठ जाएगी core center line add कीज़े और इसी geometry को हमें सामने mirror करना है mirror above center line दीज़े अब features में जाएए और extrude cut तो जैसे कल बताया था blind में हमें हमेशा value specify करनी रहे की वहाँ तक ही वह लेगा जबकि हमारा cutout throughout the body है तो हम select करेंगे throwout okay तो हमारा throwout the body cutout आगया है अब last feature add करेंगे यह face पे चाहिए sketch normal to center line लीजिए corner rectangle लीजिए dimensioning दीजिए arch अंदरा और same symmetricity हम इसमें अप्लाई करेंगे तीनों line को select किजिए and symmetry okay features में जाके extrude cut blind को हटाके हम करेंगे throwout अब देख सकते हो throwout the geometry हमारा cutout आगया है okay तो friends यह हमारी geometry ready हो गई है चलिए next geometry लेते है front plane center line center line वापिस tools में जाई है अब मैं आपको एक दूसरी तरीके से entities mirror कैसे करते है वह बताता हूँ तो यह geometry थोड़ा अलग तरीके से हम sketch करेंगे अब यह पूरी entity को अगर हमें सामने mirror करना है और एक ही center line available है तो आप पूरी geometry को select कर गिए और सिधा mirror command दे दीजिए तो अपने आप सामने mirror ले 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 इसमें dimensioning add कीजिए अभी यह 120 है यह 75 60 135 का एंगा 100 40 तो देखिए हमारी geometry fully defined हो गई है तो आप इस features में जाए एंड extra boss base इसमें भी हम वही करेंगे mid plane लेंगे तिक्नेस रहेगी 200 दूसरे feature side करते है वापिस front plane में जाहिए sketch नॉर्मल टू लाइन लेजिए डेमेंशनिंग कर देता है यह 40 अंगल आपका है 45 एक सेंटर लाइन लेते है पूरी geometry को select करके mirror फिर से features extrude and mid plane 30 thickness अब final extrude feature add करते है top plane select करके sketch normal to उसमें center rectangle लेजिए 50 50 50 ok extra height रहेगी 20 और हर एक में हमें merge result tick mark रखना है last extrude cut से last geometry add करते है corner rectangle लेजिए 40 65 अब center line रहा कीजिए एक इस तरफ और एक इस तरफ और एक इस तरफ now features में चाहिए और extrude cut blend की जगा हम करेंगे through all ok तो यह हमारा part ready हो गया है thank you friends thank you friends